हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे ही होंगे। मैं आरती आप सभी का अपने परिवार Physics Guru पर हार्दिक स्वागत करती हूँ। बेटा कल कल हमने केमिस्ट्री का लेक्चर फर्स्ट किया था। ये क्लास है हमारी बीएससी सेकेंड ईयर के लिए। इसमें हमने कल एक लेक्चर कर चुके थे, आज हम इसको आगे बढ़ाएंगे। I hope आपको सिलेबस वीडियो और आपने पीछे वाला लेक्चर भी देख लिया होगा। अगर आपने नहीं देखा तो आप वो लेक्चर देख लीजिए, फिर उसके बाद हम आगे का स्टार्ट करेंगे। कल हमने पढ़ा था डी ब्लॉक एलिमेंट्स या ट्रांजिशन सीरीज के ट्रांजिशन डी ब्लॉक में कैसे होता है, कौन-कौन से एलिमेंट्स में होता है और ट्रांजिशन कैसे होता है। अब मैं आपको एक चीज़ याद दिला दूं कि ट्रांजिशन किन एलिमेंट्स में होता था, संक्रमण किन एलिमेंट्स में होता था। जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होता था, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने पर जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होता था वो पेनल्टीमेट शेल में ना जाकर, लास्ट शेल में ना जाकर पेनल्टीमेट शेल में जाता था, यानी कि N minus one, last shell तो हो गया एन, एन होता था लास्ट, और उससे पहले वाले शेल में जाता था, मतलब लास्ट से जाने से पहले ही रुक जाता था। मान लो मुझे यहाँ जा, मैं यहाँ खड़ी हूँ और मुझे यहाँ जाना है, तो मैं यहाँ ना पहुंचकर इससे पहले वाले एक शेल में रुक जाती हूँ। इसको बोलते हैं पेनल्टीमेट शेल। से लास्ट से पहले वाला शेल जो था उसको बोलते हैं पेनल्टीमेट शेल। और पेनल्टीमेट शेल और ट्रांजिशन कौन-कौन से एलिमेंट्स में होता था, जिनका डी सब शेल में फ्री इलेक्ट्रॉन्स हों, डी सब शेल में फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो, जिन, जिनके लास्ट सब, लास्ट सब शेल में यानी कि डी सब शेल में फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, वो एलिमेंट्स जो होते हैं ट्रांजिशन शो नहीं करते। कैसे, अब हम पढ़ेंगे आज ट्रांजिशन सीरीज। ट्रांजिशन सीरीज कौन-कौन सी होती है? सबसे पहले तो ये बताओ डी ब्लॉक में कितनी वो होती हैं, कितनी सीरीज होती हैं? Three D, four D, five D, six D series. अब इनके बेसिस पे हम ट्रांजिशन पढ़ेंगे। देखो जो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज होती है वो होती है थ्री डी सीरीज में। फर्स्ट ट्रांजिशन जो होता है वो थ्री डी सीरीज में होती है। सेकंड ट्रांजिशन जो होता है वो फोर डी सीरीज में होती है। जो थर्ड ट्रांजिशन होता है वो फाइव डी सीरीज में होती है, और जो लास्ट यानी कि फोर्थ ट्रांजिशन होता है वो सिक्स डी सीरीज में होता है। अब डी ब्लॉक के एलिमेंट्स किस किस को नहीं याद? मोस्टली बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनको डी ब्लॉक के एलिमेंट्स नहीं होते, पीरियोडिक टेबल के एलिमेंट्स याद नहीं होते। तो आज हम उसके लिए सबसे इजी वे लाए हैं, हम करेंगे नोमैनिक्स। अब नोमैनिक्स क्या होता है? नोमैनिक्स होता है किसी भी चीज़ को याद करने का आसान तरीका। मान लो हमने कोई स्टोरी बना ली और स्टोरी बनाकर उस चीज़ को हमने याद कर लिया।
तो हम क्या करेंगे, डी ब्लॉक के एलिमेंट्स को याद करेंगे किसके बेसिस पे, नोमेनिक्स के बेसिस पे। हम क्या करेंगे, नोमेनिक्स बनाएंगे। अब सबसे पहली कौन सी होती है, थ्री डी सीरीज होती है। कौन सी होती है, थ्री डी सीरीज होती है। ये है थ्री डी, ये फोर डी, ये फाइव डी सीरीज होती है और ये सिक्स डी सीरीज होती है। जो थ्री डी सीरीज का फर्स्ट एलिमेंट होता है, सबको पता है क्या होता है, ट्वेंटी वन स्कैंडियम। क्या होता है, ट्वेंटी वन स्कैंडियम। सबसे पहले हम लिख लेंगे इनको, twenty three vanadium, twenty four chromium, twenty five, twenty five पे क्या होता है, M N, twenty six F E, twenty seven C O, twenty eight N I और twenty nine C U, thirty Z N. अब इसका नोमेनिक्स बनाओ। इसमें सबसे इजी है, मान लो कोई साइंस टीचर है, साइंस का टीचर है, वो बहुत, वो कैसा है, वो बहुत ही बुरा है, क्रूअल है वो। साइंस टीचर जो है बहुत ज़्यादा क्रूअल है, वो हर वक्त फीस मांगता रहता है। अब उसको ये बिल्कुल पसंद नहीं कि उसकी क्लास में स्टूडेंट्स जो है वो बिना फीस दिए बैठे। वो फीस मांगता है और उसको जो अपने नोट्स चाहिए वो भी बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। जब वो नोटबुक चेक करता है तो उसके नोट्स बिल्कुल क्लियर होने चाहिए और क्लियर नहीं होते तो वो उनकी पिटाई करता है। तो अब इसी से लगा लीजिए, साइंस टीचर, जो साइंस का टीचर है, साइंस टीचर वेरी क्रूअल। यहाँ देखो, साइंस टीचर वेरी क्रूअल, मांगे फीस, मांगे fees, copy neat, neat and clean, ठीक है, मांगे फीस, कॉपी नीट। अब देखो जो लास्ट वाले एलिमेंट है, इसको आपको ऐसे याद रखना होगा, कॉपर जिंक। जो लास्ट वाले दो एलिमेंट है इसको आपको ऐसे याद रखना होगा, कॉपर और जिंक। ये दो एलिमेंट्स तो आप याद रख ही सकते हो, जब इतना बड़ा याद करोगे तो ये तो ऐसे ही हो जाते हैं, कॉपर जिंक 29 कॉपर 30 जेड एन। अब देखो यहाँ से बताओ, S C twenty one S C science teacher, teacher T I, very vanadium twenty, twenty three vanadium, cruel C R twenty four, मांगे fees M N twenty five, fees F E, copy C O, और नीट निकल एन तो ये हो गया। कितनी इजीली याद हो गए। अब ये तो आपको याद ही है एटॉमिक नंबर 21, 22, 23, ये तो ऐसे ही चलते हैं। तो ये क्या हो गया, फर्स्ट थ्री डी सीरीज का हो गया साइंस टीचर वेरी क्रूअल, मांगे फीस कॉपी नीट। और एक और बात ध्यान रखना, जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स होते हैं वो ऐसे याद रखे जाते हैं, इस सीरीज में याद रखे जाते हैं। डी ब्लॉक के एलिमेंट जो होते हैं इस सीरीज में याद रखे जाते हैं, जबकि एस और पी ब्लॉक के जो होते हैं वो टॉप टू बॉटम याद रखे जाते हैं, टॉप टू दी बॉटम याद रखने रखे जाते हैं जो एस और पी ब्लॉक के एलिमेंट्स होते हैं। ये हो गए थ्री डी सीरीज के। अब आते हैं नेक्स्ट सीरीज पे जो है फोर डी सीरीज। अब सबसे पहले हम इसके एलिमेंट्स लिख लेंगे। Thirty nine Y forty Z R, thirty nine Y forty Z R, forty one क्या होगा N B, forty two, forty two पे क्या होता है एम ओ, फोर्टी थ्री क्या होगा T C, forty four, forty four पे क्या होगा R U, forty five R H क्या होगा R H, forty six P D, forty seven A G, forty eight क्या होता है सी डी, क्या होता है सी डी। अब देखो इसके आप नोमैनिक कैसे बनाओगे। अब आप सभी अगर न्यूज़ देखते होंगे तो आपने अर्नब गोस्वामी का नाम ज़रूर सुना होगा। अर्नब गोस्वामी जो एक फेमस एंकर थे, का नाम आपने ज़रूर सुना होगा। तो उसके नोमैनिक्स हम इसके अकॉर्डिंग बनाएंगे। अब कोई टीचर है, इसका भी हमने टीचर भी बना दिया। तो कोई टीचर है, वो टीचर क्या कहता है, उसकी क्लास में एक बच्चा होता है जिसका नाम होता है जरनब। क्या होता है, अर्नब का भाई मान लो जरनब, अर्नब गोस्वामी का जरनब गोस्वामी। तो यहाँ से वाई जरनब, उस उसमें जो स्टूडेंट होता है जरनब नाम का, वो बैठा हुआ बस टीचर का मुंह देख रहा होता है, वो पढ़ता नहीं है, वो बस मुंह देख रहा होता है। तो टीचर आता है कि तुम मेरा मुंह क्यों देख रहे हो, पढ़ लो जाके, ए बी सी डी पढ़ो। तो इसका हम यहाँ से बनाएंगे वाई जरनब मुंह तक, मुंह क्यों देख रहा है, वो इस तरीके से कहता है मुंह तक, ताकना जो होता है तक, वाई जरनब मुंह तक, मुँह तक रेहू रे, रेहू रे। जरनब तू मेरा मुंह क्यों देख रहा है? पढ़ पढ़ A B C D, A B C D की जगह वो क्या बोल देता है? A G C D, A G C D. इसका आप यहां से देखो, वाई का क्या लिखते हो शॉर्ट में? वाई, व्हाट्सएप में वाई का शॉर्ट बना देते हो ना, वाई। जरनब क्या होता है? जेड आर जर और नब एन बी, मुंह तक एम ओ मुंह एम ओ तक टी सी, रेहू रे रेहू आर यू और रे आर एच रे, पढ़ पढ़ का पी डी और ए जी सी डी तो ऐसे है ही। तो क्या हो गया? वाई जर नब मुंह तक रेहू रे पढ़ ए जी सी डी हो गया। जो नेक्स्ट सीरीज है वो है हमारी फाइव डी सीरीज। जो नेक्स्ट सीरीज है वो हमारी फाइव डी सीरीज है और उसके एलिमेंट में क्या होता है, क्या होता है सबसे पहले फिफ्टी सेवन एल ए। जो ये सीरीज होती है इसमें फिफ्टी सेवन एल ए के बाद सेवेंटी टू एच एफ से स्टार्ट होता है, क्योंकि इस सीरीज में बीच में लेंथेनॉइड आ जाता है। सेम जो सिक्सटी सीरीज है उसमें एक्टेनॉइड सीरीज आ, आ जाती है, तो बीच में से कुछ एलिमेंट स्किप होकर एफ ब्लॉक में चले जाते हैं। तो इसमें हमें याद रखना होगा कि सबसे पहले स्टार्ट होता है fifty seven L A, fifty seven L A ऐसे होता है, ये यहाँ से स्किप होती है, यहाँ से फिर लेंथेनॉइड सीरीज, फिर एक्टेनॉइड, इसमें से एक्टेनॉइड सीरीज और जाके एफ ब्लॉक बना लेते हैं। सत्तावन एल ए के बाद क्या होता है? एच एफ, बहत्तर H F, T A, seventy two के बाद चलेंगे सीरीज में seventy three, seventy four tungsten, आगे करेंगे seventy five R E, seventy six O S, seventy seven I R और seventy eight P T, seventy nine A U और एट्टी एच जी। यही होते हैं।
अब देखो इसका कैसे करेंगे हम। इसमें करने के लिए सबसे पहले हम देखेंगे जो एक होता है, इंसान होता है, वो जैसे वो होते हैं ना जो हफ्ता वगैरह वसूल करते हैं, मूवीज़ देखती, देखी होंगी आपने, जो साउथ की मूवीज़ होती हैं उसमें क्या करते हैं, जो विलन होते हैं वो स्टार्टिंग इसी से दिखाते हैं कि वो हफ्ता वसूल करते हैं। अब इसमें ऐसे मानते हैं कि कोई इंसान है वो हफ्ता मांग रहा है और अपने तीन गुंडों को साथ लेके आया वो कि अगर तू हफ्ता नहीं देगा कि तो ये तो ये तुझे मारेंगे। तो सबसे पहले इसी से बनाएंगे हम। ये कहता है ला हफ्ता, ला हफ्ता, हफ्ता नहीं देगा तो क्या होगा, वो पिटेगा, वरना, वरना। अब तीन गुंडे हैं, अब ऐसे अपने नाम पे मत ले जाना, ये बस ऐसी न्यूमेनिक हमने स्टोरी बनाई हुई है। रेहान, उसामा, इरफान। अब देखो इसमें दो चीज़ें हैं, ला हफ्ता वरना, रेहान, ओसामा, इरफान पीटेंगे और हंसेंगे। अगर तू हफ्ता नहीं देगा तो ये तीनों तुम्हें मारेंगे और हंसेंगे। तो इसमें सबसे पहले देखो ला हफ्ता, 57 एल ए, ला एल ए, हफ्ता एच एफ, वरना, वरना डब्ल्यू, वरना ऐसे देखो, वरना कार, कार वाली वरना नहीं है, ये टंगस्टन है। रेहान का आर ई हो गया, ओसामा का ओ एस हो गया, इरफान का I R हो गया, पीटेंगे, पीटेंगे का पी टी, और, और का, और को इंग्लिश में ऐसी तो लिखते हो ए you are, तो ऐसे हो गया ए यू और। हंसेंगे, हंसेंगे कैसे हंसेंगे, एच जी हो गया, इसके न्यूमेनिक हो गए। ला हफ्ता, एक वर्ड में से दो एलिमेंट बने हैं यहाँ पे देखो, हफ्ता, ला हफ्ता वरना, रेहान, ओसामा, इरफान पीटेंगे और हंसेंगे। फिर कह रही हूँ अपने नाम पे मत लेके जाना, बस ये एक ट्रिक है कि इसको याद रखना है, पीटेंगे और हंसेंगे। तो ये हो गया फाइव डी सीरीज के लिए। अब बात करेंगे लास्ट सीरीज। लास्ट सीरीज जो होती है सिक्स डी सीरीज होती है, और इसमें जो है eighty nine A C, eighty nine A C actinium के बाद से जो कुछ एलिमेंट्स होते हैं वो एक्टेनॉइड सीरीज में चले जाते हैं, लेंथेनॉइड और एक्टेनॉइड सीरीज में चले जाते हैं, जो कि एफ ब्लॉक बनाती है। तो यहाँ से हम यहाँ पे कितना आएगा? 89 एसी और उसके बाद हम कुछ एलिमेंट स्किप करके यहाँ से स्टार्ट करेंगे 104 U N Q. अब इनके नाम कैसे याद करे जाते हैं, अब मैं आपको बताती हूँ। देखो स्टार्टिंग किससे होती है? स्टार्टिंग होती है 89 एसी से। इनको स्टार कर लीजिएगा, आपको याद रहेंगे कि यहाँ से लेंथेनॉइड कुछ एलिमेंट स्किप होके लेंथेनॉइड सीरीज बनाते हैं ब्लॉक में और इसमें से एक्टेनॉइड सीरीज बनाते हैं। तो ये हो गया। अब इसमें क्या होता है? 104 U N Q Q ये हो गया। अब 105, अब ये एलिमेंट्स नाम कैसे लिखे जाते हैं, कैसे याद करे जाते हैं, ये मैं आपको अभी बताती हूँ। ये एलिमेंट्स होते हैं, देखो इनका एक मेथड होता है याद करने का। अब इसमें क्या होता है, आपको इसे छोड़ के एक्टिनियम को छोड़ दो। अब आपको क्या करना है, इसमें काउंटिंग लिखनी है ज़ीरो से, zero one two three four five six seven eight. अब आपको ये काउंटिंग याद करनी है। और ज़ीरो को क्या कहते हैं? ज़ीरो को कहते हैं नील, होता है ना नील बटे सन्नाटा, नील। फर्स्ट वन को क्या कहते हैं? वन को कहते हैं अन, यूनी अन। टू को बाई। थ्री को क्या कहते हैं? थ्री को सबको पता है, कहते हैं ट्राई। फोर को अब टेट्रा नहीं कहना है, वो होता है ना बाई ट्राई टेट्रा, वो नहीं कहना है। फोर्थ को कहेंगे हम quad. Fifth pent, six hex, seven sept, eight, eight को क्या कहेंगे? ऑक्ट। और एक नाइन और होता है इसमें, नाइन, उसको क्या कहते हैं? नाइन को कहते हैं नैनो नहीं कहेंगे, नाइन को कहेंगे इन, ई डबल एन। हो गया। अब देखो ये तो ये चीज़ें हो गई। अब आपको क्या करना है, इनके सिंबल्स याद करने हैं। सिंबल्स जैसे नील का हो गया एन, एन, अन का you, by का बी, ट्राई का टी, क्वाड का क्यू, पेंट का पी, हेक्स का एच, सेप्ट का एस, ऑक्ट का ओ और एन इनका ई। ये क्या होगा इसके सिंबल। क्या हो गए? सिंबल। इससे शो करते हैं। अब हमें इन्हें नाम याद रखने के लिए क्या करना होगा? एक चीज़ ऐड करनी होगी। हमें इनके नाम याद करने के लिए इनमें एक चीज़ और ऐड करनी होगी। क्या ऐड करनी होगी? वो है plus E M plus I U M, ये चीज़ ऐड करनी होगी। आप ये नोट कर लीजिए इतना, और मैं ऊपर वाला इरेज कर दूंगी, फिर आपको ये इस सीरीज़ के ऊपर समझा दूंगी। नोट कर ली ऊपर वाली सीरीज़। अब इसके हम एग्जाम्पल देखते हैं ऊपर की नाम कैसे लिखते हैं। सबसे पहले यही देखते हैं जो मैंने लिख दिया है। तो इसमें एग्जाम्पल देखो, ये है हंड्रेड एंड फोर। अब इसको कैसे लिखेंगे देखो, हंड्रेड एंड फोर ये याद होना चाहिए आपको। वन पे क्या है? यू। क्या है वन पे? अन, अन का यू। फिर ज़ीरो, ज़ीरो का सिंबल, ज़ीरो पे क्या है? निल, और निल का सिंबल क्या है? एन, एन। फिर क्या है? फोर, फोर क्या है? क्वाड, क्वाड का सिंबल क्यू हो गया, यू एन क्यू। अब इनके नाम देखो, नाम में लगाना है हमें ई एम, क्या लगाना है? प्लस ई एम बाद में। सबसे पहले क्या है? यू, यू का क्या है? अन, क्या है? अन। फिर है जीरो, जीरो का कितना है? निल। फोर का क्या है? क्वाड, तो इसमें क्या हो जाएगा ऐड? क्वाड। और लास्ट में क्या लगाना है? वन जीरो फोर हो गया ना, अन निल क्वाड, और लास्ट में क्या लगाना है हमें? इयम, इयम। तो क्या नाम हो गया इसका? अन निल क्वाडियम, अन निल क्वाडियम। नीचे को लिख देती हूँ, ये हो गया अन निल क्वाडियम। सेम ऐसी हंड्रेड एंड फाइव का करेंगे, हंड्रेड एंड सिक्स, बाकी सारे ऐसे ही करेंगे। एक और देख लीजिए, हंड्रेड एंड सेवन का देख लीजिए, hundred and seven, hundred and seven में वन के लिए क्या आ रहा है? वन के लिए आ रहा है you, zero के लिए एन, और सेवन के लिए क्या आएगा? सेप्ट, सेप्ट यानी एस, यू एन एस। जब हम इसका नाम लिखेंगे तो क्या आएगा? वन के लिए क्या है? एन, यू एन, जीरो के लिए निल, और सेवन के लिए क्या है? सेप्ट, सेप्ट। और लास्ट में क्या ऐड करना है हमें नाम लिखने में? इयम। तो इसका क्या नाम हो गया? अन निल सेप्टियम। और सिंबल क्या होगा? U N S. ऐसी इसमें सारे नाम लिखे जाएंगे। जैसे इसका होगा यू एन, फाइव के लिए क्या होगा? पेंट, पी। तो क्या नाम होगा? अननिल पेंटियम। हंड्रेड एंड सिक्स का यू एन एच, अननिल हेक्सियम। हंड्रेड एंड सेवन का हो गया। Hundred and eight, U N eight के लिए ओ, यू एन ओ, क्या हो गया? अननिल ऑक्टियम। Hundred and nine, U N nine के लिए ई, इसका क्या होगा? अननिल एनियम। हंड्रेड एंड टेन, वन के लिए क्या है? यू, फिर वन के लिए क्या आएगा? यू, और जीरो के लिए एन, तो क्या हो जाएगा? यू यू एन, अन अननिलियम। हंड्रेड एंड इलेवन के लिए यू यू यू, और ऐसी हंड्रेड एंड ट्वेल्व के लिए यू यू, और टू के लिए क्या आता है? बी, यानी कि बाई। तो अन अन बाई बाई ईएम। तो ये हो गई फोर डी सीरीज। अब हम करेंगे कि कौन सी सीरीज में कौन कौन से Tranisition एलिमेंट्स होते हैं। तो आप इसको नोट कर लीजिए, ये नाम कैसे लिखते हैं, कैसे याद रखते हैं, आप इसको नोट कर लीजिए। अब तक हमने पढ़े कि डी ब्लॉक सीरीज़ में डी ब्लॉक सीरीज़ कैसे बनाते हैं, कैसे याद करते हैं। समझ में आई होगी, नहीं समझ में आई तो बताना, हम दोबारा बताएंगे इसको। किसी भी चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और अब हम पढ़ेंगे कि ट्रांजिशन सीरीज़ यानी कि थ्री डी सीरीज़ में ट्रांजिशन सीरीज़ कौन-कौन सी होती हैं, कैसे कैसे होती हैं, कैसे कैसे पता करेंगे। सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि थ्री डी सीरीज़ जो होती है, थ्री डी सीरीज़ जो होती है फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज़ होती है। थ्री डी सीरीज़ जो होती है वो होती है first transition series. Four D series जो होती है सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज़ होती है। फाइव डी जो होती है थर्ड ट्रांजिशन सीरीज़ होती है। और सिक्स डी जो होती है फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज़ होती है। इस तरीके से ट्रांजिशन सीरीज़ डिवाइडेड हैं, तो three D, four D, five D और सिक्स डी। अब सबसे पहले देखो first transition series, first transition series देखो अब सबसे पहले इसमें साथ के साथ नोट्स बनाते चलो और कुछ चीज़ अगर समझ नहीं आती है तो आप हमसे पूछ सकते हो। फर्स्ट है ट्रांजिशन सीरीज क्लासिफिकेशन है ये डी ब्लॉक एलिमेंट्स का।
कल के आगे से ये बनाना है क्लासिफिकेशन। डी ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में बताया था कल, तो अब उसके बाद करेंगे डी ब्लॉक एलिमेंट्स का ट्रांस क्लासिफिकेशन। उसके लिए टेबल याद होनी, वो सीरीज याद होनी चाहिए ना, डी ब्लॉक के एलिमेंट्स याद होने चाहिए उसके लिए। तो अब तो आपको कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए उसमें डी ब्लॉक में। आगे देखो first transition series, first transition series, first transition series या थ्री डी सीरीज हो गई। अब हमने बताया था थ्री डी सीरीज में कहाँ तक, कहाँ से कहाँ तक एलिमेंट्स होते हैं। थ्री डी सीरीज में होते हैं ट्वेंटी वन स्कैंडियम से लेके थर्टी जेड एन तक, ट्वेंटी वन एस सी से लेके थर्टी जेड एन तक एलिमेंट्स होते हैं। तो अभी हम इसकी डेफिनेशन कैसे लिखेंगे? The elements in which last electron enters in three D subshell, three D subshell में इलेक्ट्रॉन एंटर करता है, such elements belongs to this series. ऐसे एलिमेंट्स थ्री डी सीरीज को बिलोंग करते हैं और इस सीरीज में एलिमेंट्स जो होते हैं ट्वेंटी वन स्कैंडियम से लेके in the series the elements from twenty one scandium to thirty Z N are present. अब देखो डेफिनेशन लिखो इसकी, the elements in which last electron enters in 3D subshell, last electron जो होता है वो थ्री डी सबशेल में एंटर करता है, सच एलिमेंट्स, ऐसे एलिमेंट्स थ्री डी सीरीज को बिलोंग करते हैं, belongs to three D series. और इस सीरीज में एलिमेंट्स कहाँ से कहाँ तक प्रेजेंट होते हैं? इन दिस सीरीज, इस सीरीज में ट्वेंटी वन स्कैंडियम से the elements ट्वेंटी वन, इधर देखो, twenty one scandium two thirty Z N, इस तरीके से लिख लो, thirty Z N are present. हो गया। अब आप इसका चाहे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके देख लो, आप ले लो ट्वेंटी फाइव एम एन ही ले लो। जब ट्वेंटी फाइव एम एन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो क्या बनेगा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two और three D five, three D five हो गया। सो लास्ट इलेक्ट्रॉन इसमें किस, किस सबशेल में एंटर कर रहा है, थ्री डी सबशेल में एंटर कर रहा है, तो ये क्या हो गई, थ्री डी सीरीज। अभी हमने पढ़ा था एम एन कौन सी सीरीज में आता है, थ्री डी सीरीज में आता है। तो जो एलिमेंट्स थ्री डी सीरीज में आते हैं उनको कहते हैं फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज। क्या कहते हैं, first transition series. Second transition series किसमें होती है, सेकंड ट्रांजिशन सीरीज होती है फोर डी सीरीज में। किसमें होती है, फोर डी सीरीज में। सेकंड ट्रांजिशन सीरीज किसमें होती है, फोर डी में। साथ के साथ लिखते रहो या स्क्रीनशॉट लेते रहो। The elements in which last electron enters in four D subshell, किसमें एंटर करता है, फोर डी सीरीज के लिए फोर डी सबशेल में एंटर करता है। और ऐसे एलिमेंट्स किसको बिलोंग करते हैं, such elements belongs to four D series. और इन दिस सीरीज एलिमेंट्स, इसमें कहाँ से कहाँ तक एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, थर्टी नाइन वाई से फोर्टी एट सी डी तक। कहाँ से कहाँ तक, फोर डी सीरीज में थर्टी नाइन वाई से फोर्टी एट सी डी तक। फोर डी सीरीज में थर्टी नाइन वाई से फोर्टी एट सी डी तक। नोमैनिक याद है इसकी, वाई जरनब मुँह तक रेहू रे पढ़ ए जी सी डी, ऐसे याद रखना इसको। तो ये होगी सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। आगे देखो third transition series, third transition series कौन सी होती है, फाइव डी सीरीज। कौन सी होगी, फाइव डी सीरीज।
फाइव डी सीरीज कैसी होगी जिसमें लास्ट इलेक्ट्रॉन जो होता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने पर लास्ट इलेक्ट्रॉन जो होता है फाइव डी सबशेल में एंटर करता है। Electronic configuration, the elements in which last electron enters in five D subshell, five D subshell में एंटर करता है, such elements belongs to five D series. ऐसे एलिमेंट्स जो होते हैं फाइव डी सीरीज को बिलोंग करते हैं। In this series the elements कहाँ से कहाँ तक होते हैं? अब मैंने आपको बताया था इसमें क्या है, फिफ्टी सेवन एल ए, ये तो होता ही होता है। अब हमें यहाँ से नहीं लिखना, ऐसे तो फिर क्या होगा कि सारे एलिमेंट आ जाएंगे। अब मान लो हमने यहाँ से एटी एच जी ऐसे ही लिख दिया, एटी एच जी हमने ऐसे ही लिख दिया, तो इसका मतलब तो ये हो गया फिफ्टी सेवन एल ए से एटी एच जी, इसमें चाहे लेंथेनॉइड एफ ब्लॉक के एलिमेंट भी आ जाएंगे और डी ब्लॉक के एलिमेंट भी आ जाएंगे ऐसे तो। तो हमें क्या करना है, फिफ्टी सेवन एल ए, उसके बाद क्या लिखना है, सेवेंटी टू एच एफ, ये हो गया, और फिर eighty H G. So third transition series में fifty seven L A, seventy two H F, two eighty H G elements present होते हैं। और इसका electronic configuration third transition series या फाइव डी सीरीज वो होती है जिसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने पर लास्ट इलेक्ट्रॉन जो होता है फाइव डी सबशेल में एंटर करता है। तो ये हो गई थर्ड ट्रांजिशन सीरीज। अब आगे देखो फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज, साथ के साथ नोट करते चलो इसको। फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज, ये लास्ट सीरीज है इसकी, फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज। इसमें, अ, कौन सी होते हैं, सिक्सटी सीरीज कहते हैं इसको। तो सिक्सटी सीरीज किसको कहते हैं? The elements in which last electron enters in six D subshell. जब इनका तुम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे, इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके देखना सबका लास्ट इलेक्ट्रॉन जो होगा सिक्स डी, कौन सा होता है, eighty nine actinium, hundred and four U N Q. इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके देखना, लास्ट इलेक्ट्रॉन जो होगा सिक्स डी में एंटर करेगा, सिक्स डी सब शेल में एंटर करेगा। वो होता है ना one S two, two S two, two P six. जब ये कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो ये लास्ट इलेक्ट्रॉन, लास्ट जो सब शेल होगा सिक्स डी में होगा, और ये कहाँ तक होता है, वन टू टेन तक, ऐसे ही तो आते हैं।
तो जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होगा वो इसका किसमें एंटर करेगा? सिक्स डी सबशेल में। और ऐसे एलिमेंट्स किसको बिलोंग करते हैं? सिक्स डी सीरीज को बिलोंग करते हैं। किसको बिलोंग करते हैं? सिक्स डी सीरीज को। और इस सीरीज में कहाँ से कहाँ तक एलिमेंट्स आते हैं अभी बताया आपको। 89 A C 104 U N Q से 112, कितना? 112। 112 के लिए क्या आएगा? U U B are present. और देखो इस सीरीज में एक खास बात होती है, जो 89 ए सी यानी कि एक्टिनियम होता है वो एक नेचुरल एलिमेंट होता है। 89 ए सी जो है इस सीरीज में एक नेचुरल एलिमेंट है। बाकी के जितने भी एलिमेंट्स हैं 104 U U U N Q अननिलक्वेडियम से लेके अन अन बाई ई एम तक जितने भी एलिमेंट्स होते हैं वो सारे आर्टिफिशियल एलिमेंट्स हैं, मैन मेड एलिमेंट्स हैं। तो इसमें एक पॉइंट ये भी ऐड कर लीजिए, in this series only 89 A C is a natural element. सिर्फ 89 ए सी जो है वो नेचुरल एलिमेंट है। Rest of, rest elements are, rest elements, rest elements कितने, कौन कौन से होंगे, कौन कौन से होंगे? 104 से 112 U U B, 104 U N Q से यहाँ से 112 यू यू बी तक आर आर्टिफिशियल और मैन मेड एलिमेंट्स। ठीक है। और ये जो होते हैं ये एलिमेंट्स रेडियो एक्टिव होते हैं। These elements are radioactive in nature. Radioactive तो पता होते हैं कौन से हैं, रेस्ट एलिमेंट्स जो हैं, यानी कि 104 यू एन क्यू से 112 यू यू बी ये एलिमेंट्स जो होते हैं नेचर में रेडियो एक्टिव होते हैं। तो यहाँ से इनका स्क्रीनशॉट ले लो। स्क्रीनशॉट ले लिया। अब देखो, इसमें ये तो हो गई हमारी क्लासिफिकेशन डी ब्लॉक सीरीज का। अब हम क्या पढ़ेंगे? कॉन्फ़िगरेशन पढ़ेंगे। इसका कॉन्फ़िगरेशन कैसे होता है? डी ब्लॉक सीरीज में कुछ एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जिनमें कॉन्ट्रैक्शन होता है, कुछ इसमें जैसे 24 होता है 24 क्रोमियम और 29 सी यू ये एलिमेंट्स होते हैं जो ऑफ बॉय प्रिंसिपल का कॉन्फ़िगरेशन इनका स्टेबल नहीं होता, तो हम स्टेबिलिटी के बेसिस पे इनका कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। और अब तक जो भी मैंने पढ़ाया, इसमें अगर तुम्हें कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट में बोल दीजिए। और हमसे आप कुछ भी पूछना चाहते हैं क्लासेस के लिए, कुछ भी इंफॉर्मेशन आपको हमसे कलेक्ट करनी है अबाउट नोट्स, देखो नोट्स तो मैं कंप्लीट बनवा रही हूँ, नोट्स तो आप स्टार्टिंग टू एंड सारे एक साथ लेके चलिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और करते चलिए। और कुछ भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे आप वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, आप कुछ भी इंफॉर्मेशन आपको लेनी है। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम पे आपको डेली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाते हैं, वीडियो डलने से पहले ही लाइव के नोटिफिकेशन आते हैं, वीडियोस के नोटिफिकेशन आते हैं। तो टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से टेलीग्राम इंस्टॉल करना होगा। टेलीग्राम इंस्टॉल करके आपको सर्च बार में सर्च करना होगा Physics Guru इंडिया, ये सर्च करना होगा। और जो इंस्टा आईडी है, इंस्टा पर फॉलो करने के लिए आपको कौन सी आईडी फॉलो करनी होगी, आपको करना होगा physics underscore Guru underscore India. ये है इंस्टा आईडी। इंस्टा आईडी पे इस पे जाके आप फॉलो कर सकते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर से टेलीग्राम इंस्टॉल कीजिएगा और फिर वहाँ पे सर्च बार में सर्च कीजिएगा Physics Guru इंडिया। कुछ भी इंफॉर्मेशन आपको हमसे चाहिए आप वहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। कल जो हम पढ़ेंगे वो होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और डी ब्लॉक की बहुत सारी प्रॉपर्टीज़। तो कल के लिए रेडी रहिएगा। आज के लिए बस इतना ही। सो, मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। Thank you so much for supporting us. ऐसी सपोर्ट करते रहिए ताकि हम आगे आपके लिए और भी ज़्यादा वीडियोस लाते हैं।